नमस्कार दोस्तों आपका अपने चैनल मनुज गुप्ता के आड़मी में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम लोग अच्छा साथ वी के गडित में पाड बारा परिमिती और छे ट्रफल का प्रेशन संग्रच्छिया लिज्स करने वाले हैं तो दोस्तों अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रेशन संग्रच्छिया लिस यह है प्रेशन संग्रच्छिया लिस उसमें से पहले प्रेशन में क्या दिया गया किसी दीन दर्सिका के प्रेश्ट की लंबाई 45 सेंटी मीटर है और चौड़ाई 26 सेंटी मीटर है तो उस प्रेश्ट का छे ट्रफल कितना होगा तो दीन दर्सिका का मतलब क्या होगे जो हम लोग के घर में जो कैलेंडर रता है उसको हम लोग दीन दर्सिका करते हैं तो यहाँ पे दिखो दिन दर्सिका की लंबाई और चोड़ाई दिया गया, मतलब दिन दर्सिका क्या होती है, कलेंडर क्या होता है, आयताकार होता है, तो यहाँ पे आयत का छेत्रफल लगेगा, तो यहाँ पे लिखोगे, दिन दर्सिका के प्रिश्ठ की लंबाई हमको दि कितना दिया गया है 45 सेंटी मेटर तथा दिन दर्सिका के प्रिष्ठ की चवड़ाई कितना दिया गया है 26 सेंटी मेटर यह जब आयता कार होता है तो आयत का छे तरफल लगेगा इसलिए दिन दर्सिका के प्रिष्ठ का छे तरफल पुझा ना क्या होता है फॉर्मूला लंबाई गुड़े चवड़ाई यह होता है फॉर्मूला तो लंबाई कितना दिया गया है 45 और चवड़ाई दिया गया है 26 45 में 26 का गुड़ा कर दो यहां पर गुड़ा करते है 45 में 26 का गुड़ा करते है 3.6 सेंटीमीटर तथा आधार 4.8 सेंटीमीटर है तो उस त्रिभूच का छे द्रफल गया करो तो सबसे पहले लिख लो की क्या क्या दिया गया है 3.6 सेंटीमीटर और क्या दिया गया देखो यहां पर आधार दिया गया है यहां पर लिखोगे त्रिभूच का आधार आधार कितना दिया गया है 4.8 सेंटीमीटर यहां पर लिखोगे इसलिए त्रिभूच का छे त्रफल आधा फोर्मूला आधा गुड़े आधार गुड़े मुचाई यही होता फोर्मूला अब इसलिए फोर्मूला में रख लो देखो आधा को आधा ही लिखोगे आधार कितना दिया गया है 4.8 गुड़े उचाई दिया है 3.6 अब क्या करोगे इसको कट कर दो जोकर यह दो के पारे से कट हो जाएगा दो दिनी 4, 2.8 मतलब यह आजागा 2.4 अब इसका गुड़ा कर दो 2.4 का गुड़ा करेंगे 3.6 में तिया जगा 6.24 हासिल 2, 6 दिनी 12, 2.14 यहाँ पर गुड़ा का चिन 3.12 हासिल 1, 3 दिनी 6, 1, 7 अब इसको जोड दिया गया तिया जगा 4, 6 और यहाँ पर आया 8 और यहाँ दोखोगे दसमलग बाद एक अंख है, दसमलग बाद एक अंख है, एक एक दो, पीछे से गिनेंगे एक दो, दो अंख के बाद में यहाँ पर दसमलग लग जाएगा, इसका उत्तर कितना जाएगा, यहाँ पर लिख लेते हैं, 2.4 गुड़े, 3.6 यह जाएगा, 8.6 चार व होता है, आधा गुड़े, आधार गुड़े उचाए, इसमें रख करके हम लोग इसका उत्तर निकाल लेंगे, अब अगला करते हैं, तीसरे में क्या दिया गया है, किसी आयताकार भूखंड की लंबाई, 75.5 मीटर और चावड़ाई, 30.5 मीटर है, तो एक हजार रूपे प आयत का पहले छेतर रफल निकालना पड़ेगा, उसके बाद में इसकी मूल्य निकालनी पड़ेगी, तो यहाँ पे लिखते हैं, आयताकार भूखंड की लंबाई, कितना दिया गया है, 75.5 मीटर, उसके बाद में और क्या दिया गया है, आयताकार भूखंड की चवड़ाई, चवड़ाई कितना दिया गया है, 30.5 मीटर, तो यहाँ पे सब सब पहले छेतर रफल निकालोगे, इसलिये आयताकार भूखंड का छेतर रफल, छेतर रफल क्या होता है, लंबाई गुड़े, चवड़ाई यही होता है, छेतर रफल का सुत्र, तो यह जाएगा 75.5, गुड़े 3.5, अब इसका गुड़ा कर दो, यहाँ पे गुड़ा करते हैं 75.5 में 30.5 का गुड़ा कर दो, तो पहले 5 का पाड़ा पड़ोगे, 5-25, 6-2, 5-25, 27-2, 5-25, 35-2, 37, यहाँ पे एक गुड़ा का चेन, 0-5, 0-5, 0-0, 0-7, 0, अब यहाँ पे दो गुड़ा का चेन है, अब 3 का पाड़ा पाड़ा है, 3-5, 15, 18, इसका गुड़ा कर दो, यहाँ पे एक अंख है, तो एक, एक, दो हो जाता है, यहाँ पे पीछे से गिनेंगे, एक, दो, यहाँ जाएगा, यहाँ पे दसमलो लगेगा, यह कितना हो गया, 232.75 वर्ग मीटर, यह तो यह आगे न, इसका छेत्रफल आ गया, अब क्या बोला गया, भूखंड का मुल्य बोला गया, यहाँ पे भूखंड का छेत्रफल कितना है, 232.75 यहाँ पे दर दिया गया, एक हजार, अब एक हजार का यहाँ पे गुड़ा करते हैं, तो इसी में एक हजार का गुड़ा कर लो, सबसे पहले यह वाले जीरो का पाड़ा पढ़ोगे, तो यह जीरो ही जीरो आएगा, अब यह वाले जीरो का पाड़ा पढ़ेंगे, तो भी यहाँ पे जीरो ही आएगा, अब यहाँ पे एक का पाड़ा पढ़ना है, तीन यहाँ पे हो जाएगा, एक का पाड़ा पढ़ें तो एक पच्चे पांच, एक सत्य साथ, एक दूनी दो, एक जीरो जीरो, एक या तीन, एक दूनी दो, अब इसको जोड़ दो, जीरो जीरो जीरो, यहाँ पर आएगा पांच, यहाँ पर आएगा साथ, दो, जीरो, तीन, दो, अब क्या है जब को यहाँ पर दसमलो के बात में मतलब नहीं होता, यह आएगा हमारा उत्तर, यह कितना हो गया, दो, तीन, जीरो, दो, साथ, पांच, जीरो, अब क्या बने है, यहाँ पे देखोगे, तेईस लाख, दो हजार, साथ सो पचास, यह क्या हो जाएगा, रूपया, तो इसके उत्तर में लिखोगे, भूखंड का मुल्या तेईस लाख, दो हजार, साथ सो पचास उपया होगा, यह क्या मतलब है, सबसे पहले हम लोगों को उसका छेत्रफल निकानना पड़ेगा, छेत्रफल में एक हजार का गुड़ा कर दोगे, तो यह हमारा उत्तर आ जाएगा, अब हम अगला करते हैं, किसी आयताकार सभाग्रिय की लंबाई 12 मीटर तता चौड़ाई 6 मीटर है, तो उस सभाग्री में 30 सेंटी मीटर भुजावाली वर्गाकार फरसियां लगानी है, तो उस सभाग्री में कुल कितनी फरसियां लगेंगी, फरसियां का मतलब क्या होता है, टाइल्स, मतलब यहा लगेगा और दुसरे प्रस्म में कहा देगा 15 cm भुजा वाली वर्गाकार फरसिया ले मतलब टाइल्स ले तो कुल कितनी फरसियां लगेंगी मतलब एक ही रूम है 12 मीटर लंबी है और 6 मीटर चोड़ी है तो उसमें 30 cm वाली कितनी टाइल्स लगेंगी और 15 cm वाली अगर हम ल है कि लमबाई दिया गया है कितना 12 मीटर तब ये मीटर को न सेंटी मीटर में बदल लो क्यों यहां पर देखो कि ये 30 cmुझा भुजावाला लगाना है तो इसको cm में बदल करिक ग्रिः की चवड़ाई चवड़ाई कितना दिया गया है 6 मीटर तो इसको भी 6 मीटर को सेंटी मीटर में कनवर्ड करेंगी तो क्या जागा 6 में 100 का गुड़क है तो 600 सेंटी मीटर होता है आप क्या करना है इसका 6 त्रफल निकालना है तो यहाँ पे लिखोगे आयताकार सभा ग्रिः का 6 त्रफल बराबर लंबाई गुड़े चवड़ाई तो लंबाई कितना दिया गया है 12 सव गुड़े चवड़ाई दिया गया है 600 तो यह जगा 12 छंग 72 और यहाँ पे एक दो तीन चार तो यह जीरो है तो यह हो जाएगा 7,20,000 वर्ग सेंटी मीटर अब क्या बलागे देखो यहाँ पे 30 सेंटी मीटर भुजा वाली वर्गा कार फरसिया लगानी है यहाँ पे लिखोगे 30 सेंटी मीटर भुजा वाली वर्गा कार फरसिया का छेत्रफल अब यहाँ पे ध्यान दोगे 30 सेंटी मीटर भुजा वाली वर्गा कार फरसिया का छेत्रफल क्या जाएगा देखो यहाँ पे सेंटी मीटर में दिया गया है और यहाँ पे बोला गया भुजा है और यह वर्ग है वर्ग का छेत्रफल क्या होता है भुजा का वर्ग यहाँ पे लिख दिया भुजा का वर्ग तो यह हो जाएगा भुजा कितना दिया गया है 30 तो यह जाएगा 30 का वर्ग 30 का वर्ग कितना होता है 900 वर्ग सेंटी मीटर ही आ जाएगा इसलिए लगाई गई कूल फर्सिया लगाई गई कूल फर्सिया कितना हो जाएगा देखो यहाँ पे जो سबागरी का छेत रफल आया है बटे में फर्सियों का छेत रफल यहाँ पे लिखोगे सभाग्रिया का छेत रफल बटे फरसियां का छेत रफल तो सभाग्रिया कितना है साथ लाख बीस जार और इसका कितना है नौ सौ अब इसको कट कर दो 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 ये दो जीरो ये दो जीरो से कड़ गया तो ये कितना बचा हमारे पास साथ दो डबल जीरो बटे में नव अब देखो नव अठे बहत्तर हो जाता है और यहाँ पे दो जीरो बच रहा है मतलब आठ सौ फरसियां लगेगी आठ सौ फरसियां लगेगी ये तो पहले वाले का निकला अब क्या बोला गया है यदि पंद्रा सेंटीमेटर बुजा वाली वर्गाकार फरसियां लगेगी अब पंद्रा सेंटीमेटर का निकालते हैं का च्छेटर फल इसमें भी वही आएगा ये क्या जाएगा बुजा का वर्ग ये हो जाएगा 15 का वर्ग ये 15 का वर्ग मतलब की यतना हो जाएगा दो सो पचीस वर्ग सेंटीमेटर इसलिए लगाई गयी गूल फरसियां बराबर सबाकरी का छेतरफल बटे में फरसियां का छेतरफल तो सबाकरी का छेतरफल हमारे प्रास कितना है 7,20,000 बटे में दो सो पचीज तो इसको भाग दोकि तो कितना आ जाएगा ये हो जाएगा 3,200 फरसियां लगेंगी 3,200 फरसियां इसका आ जाएगा मतलब यहां पे 3,200 टाइल्स लगेंगे केने का क्या मतलब है सबसे पहले हमको आयताकार सभागरी के लंबाई और चोड़ाई दिया गए तो सबसे पहले हम लोग उसका छेतरफल निकाल लेते हैं तो 7,20,000 आ जाएगा उसका छेतरफल और 30 cm भुजा वाली वर्गाकार फरसिया का छेतरफल 900 आता है हम लोग 7,20,000 में 900 का भाग दे देंगे यह हो जाएगा 800 फरसिया आजाएगी अब क्या बोलाग है तो 15 cm वाला लेंगे तो उसका छेतरफल कितना आता है 225 तो फिर से 7,20,000 में 225 का भाग दे देंगे तो आजाएगा 3,200 फरसिया आएगी इसी तरीके से करना है अब हम अगला प्रश्न करते है पाच्वे प्रश्न में क्या दिया है सानलाग नाकृति में दर्सा आये गया माप के अनुसार बगीचे की परिमीती तथा बगीचे का छेतरफल ग्याद करो यहाँ पर देखो कि परिमीती हमको पूछा गया है ना यहाँ पर हमको क्या दिया है देखो यह 13 मिटर दिया गया है यहाँ पर लिखो भुजा की लंबाई दिया गया है 13 मिटर अब क्या करना है बगीचे की परिमीती निकालना है यहां पे देखोंगे क्या है यह देखोंगे है। तेरा दी है और इसका गुड़ा कर लेते हैं ते यहां पर 12 में 13 का गुड़ा कर गोते कहाद लेगा 3 दूनी 6, 3 एक कम 3 यहां पर 1 दूनी 2, 1 एक कम 1 यह जाएगा 156 यह कितना आया 156 मीटर आ गया अब क्या बोला गया बगीचे का छेतरफल बोला गया यहां पर लिखोगे बगीचे का छेतरफल बगीचे का छेतरफल निकाले के लिए देखोगे क्या करोगे ये वाला गर मैं इसको ऐसा जोड़ देता हूँ तो ये तेरा हो जाएगा ये ऐसा जोड़ दिये तो ये तेरा हो जाएगा ये ऐसा जोड़ तो ये तेरा हो जाएगा और ये ऐसा जोड़ तो ये तेरा हो जाएगा एक वर्ग का छेत्रफल, मतलब एक वर्ग का छेत्रफल निकाल के उसमें पांच से गुड़ा कर दोगे तो आ जाएगा, तो यह जाएगा पांच गुड़े, वर्ग का छेत्रफल का फॉर्मुला क्या बता है, भुजा का वर्ग, तो यह जाएगा पांच गुड़े, भुजा तंग 30, 34, 34, 33, 5, 5, 5, 38 या 845 वर्ग मीटर आएगा यह आएगा हमारा उत्तर बगीचे की परमिती 156 मीटर बगीचे का चेतरफल 845 वर्ग मीटर तो दोस्तो इसी तरीके से करना था दोस्तो आज हमारा यहाँ पर प्रैस्न संग्रा 46 कम्प्लीट हुआ दोस्तो आप लोगो को भी प्रैस्न संग्रा 46 मिल सकें और इस सेनल को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार दोस्तो